हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। इस वीडियो में देखेंगे jcert class7 का science chapter 18। Chapter 18 का नाम है पवन, तूफान और चक्रवात। तो इसका क्वेश्चन आंसर करेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगी तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर।
पहला नंबर देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। ए नंबर, पवन खाली स्थान वायु है, तो इसका आंसर हो जाएगा पवन गतिशील वायु है। फिर देखिए बी नंबर, पवन पृथ्वी के खाली स्थान तापन के कारण उत्पन्न होती है, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा पवन पृथ्वी के असमान तापन के कारण उत्पन्न होती है, असमान। ओके, फिर देखिए नेक्स्ट सी, पृथ्वी की सतह के निकट खाली स्थान वायु ऊपर उठती है जबकि खाली स्थान वायु नीचे आती है, तो इसका आंसर हो जाएगा पृथ्वी के सतह के निकट गर्म वायु ऊपर उठती है जबकि ठंडी वायु नीचे आती है। फिर देखिए डी नंबर, वायु खाली स्थान दाब क्षेत्र से खाली स्थान दाब के क्षेत्र की ओर गति करती है, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा वायु अधिक दाब के क्षेत्र से कम दाब के क्षेत्र की ओर गति करती है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेकेंड नंबर के क्वेश्चन आंसर की ओर। देखिए सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है सही गलत का चयन करें। ओके, सही या गलत है उसका चयन करना है, ट्रू फॉल्स है। क नंबर देखिए, जल वाष्पयुक्त पवन के कारण वर्षा होती है, तो देखिए जल वाष्पयुक्त पवन के कारण वर्षा होती है, यह बिल्कुल सही है। फिर देखिए सेकंड ख नंबर, चक्रवात आने की सूचना एक महीने पहले दी जाती है, तो यह गलत है। ओके, चक्रवात अचानक आता है करीब एक दिन पहले या फिर दो चार दिन पहले इसका सूचना हम लोग दे सकते हैं, एक महीने पहले कैसे इम्पॉसिबल है। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, गर्जन के साथ भारी वर्षा होने पर ऐसी छतरी का उपयोग करना चाहिए जिसकी डंडी धातु से नहीं बनी हो, तो यह सही है। ओके, यह सही है। देखिए छतरी कुछ इस तरीके से रहता है, छाता इस तरीके से, ओके, इस तरीके से रहता है छाता हमारा। तो इसका जो डंडी रहता है नीचे यहाँ पर, ये लोहा का नहीं होना चाहिए। अगर भारी वर्षा हो रहा है, तड़ित झंझा हो रहा है, तो इसे क्या है कि लोहा बिजली का सुचालक है, करंट यानी कि बिजली लग सकता है हम लोगों को। अगर ये लकड़ी का रहा तो करंट नहीं लगेगा, बिजली से हम लोग बच सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से यह सत्य हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, घ नंबर का क्वेश्चन है, शीतकाल में पवन थल से सागर की ओर बढ़ती है, तो यह बिल्कुल गलत है। ओके, देखिए शीतकाल में पवन थल से सागर की ओर नहीं बढ़ती है, इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग देखेंगे थ्री नंबर, थ्री नंबर देखिए, सही उत्तर का चयन कीजिए।
पहला नंबर, पवन बहने की दिशा होती है। तो देखिए पवन किस दिशा में बहती है। पहला क नंबर देखिए, अधिक दाब वाले क्षेत्र से कम दाब वाले क्षेत्र की ओर, या ख नंबर कम दाब वाले क्षेत्र से अधिक दाब वाले क्षेत्र की ओर, या फिर देखिए ऊंचाई वाले स्थानों से नीचे स्थानों की ओर, या फिर घ नंबर कम ताप वाले स्थानों से उच्च ताप वाले स्थानों की ओर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, ओके, ऑप्शन नंबर क, ऑप्शन नंबर क सही हो जाएगा, अधिक दाब वाले क्षेत्र से कम दाब वाले क्षेत्र की ओर पवन बहता है। अब देखिए सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है मानसून हवाएं। तो देखिए मानसून हवाएं क्या है, या इसका ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है गर्मी के दिनों में समुद्र से पृथ्वी की ओर बढ़ती है। तो देखिए पृथ्वी मतलब थल की ओर, जमीन की ओर, ओके, जहाँ पर मिट्टी है, मिट्टी की ओर कहने का मतलब, ओके। देखिए क नंबर फिर से, गर्मी के दिनों में समुद्र से इधर थल की ओर बहती है। फिर देखिए ख, हमारे जल चक्र का हिस्सा है, या फिर ग, बारिश लाती है, या फिर घ, गर्मी के दिनों में पृथ्वी से समुद्र की ओर बहती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, एक्चुअल में ये तो सभी ही सही लग रहा है मुझे, एक को छोड़कर ग, घ नंबर, ओके, यहाँ पर ये गलत है, बाकी सब सही है। तो अगर घ नंबर के स्थान पर लिखा हुआ रहता इनमें से सभी, ओके, देखिए बुक मेरा ओल्ड बुक है, पुराना बुक है, अगर आपका मैं यहाँ पर दिया हुआ है इनमें से सभी, तो आप ऑप्शन नंबर घ सही कीजिएगा। एक्चुअल में देखिए मानसून हवाएं गर्मी के दिनों में समुद्र से पृथ्वी की ओर बढ़ती है, और मानसून हवाएं जो है हमारे जलचक्र का हिस्सा भी है, और मानसून हवाएं बारिश भी लाती है। लेकिन मानसून हवाएं कभी भी गर्मी के दिनों में पृथ्वी से यानी कि थल से समुद्र की ओर नहीं बढ़ती है, ओके, इस ये गलत है, बाकी ये तीनों सही है। तो ये आप देख लीजिएगा, आपका बुक में जैसा क्वेश्चन है उसके अनुसार इसका आंसर दे दीजिएगा। एक्चुअल में यहाँ पर इसको हटाकर आई थिंक यहाँ पर इनमें से सभी लिखा हुआ होना चाहिए, ओके, देख लीजिएगा आपका बुक में कैसा है। अब हम लोग बढ़ते हैं थर्ड नंबर की ओर। गर्जन के साथ भारी वर्षा होने पर हमें, तो देखिए जब बिजली कड़कता है उसके साथ वर्षा बहुत अधिक होती है तो क्या करना चाहिए। ऑप्शन नंबर पहला है किसी निर्जन स्थान पर किसी बड़े पेड़ के नीचे शरण नहीं लेना चाहिए, या फिर दूसरा देखिए पानी में रहना चाहिए, या तीसरा घर की सारी खिड़कियों को खोल कर रखना चाहिए, या चौथा छत, ऐसी छतरी का उपयोग नहीं करना चाहिए जिसकी डंडी धातु से बनी हो। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क और ऑप्शन नंबर घ, इसमें दो सही होना चाहिए, ओके। देखिए बहुत अधिक बिजली चमकता है और वर्षा होता है तो हमें वैसे स्थान पर शरण नहीं लेना चाहिए जहाँ पर पेड़ हो, क्योंकि पेड़ में मतलब बिजली जल्दी आता है। ओके, फिर देखिए घ नंबर, ऐसी छतरी का उपयोग नहीं करना चाहिए जिसकी डंडी माने कि हैंडल जो है वो धातु से बनी हो, और बाकी ये दोनों तो गलत है। ओके, ख नंबर और ग नंबर गलत है, क नंबर और घ नंबर सही है। तो यहाँ देख लीजिएगा क नंबर और घ नंबर सही है। अब देखिए फोर नंबर, एक वाक्य में उत्तर दीजिए या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। पहला क्वेश्चन है एनीमोमीटर क्या है, दूसरा है चक्रवात के केंद्र को क्या कहते हैं, तीसरा है किसी स्थान पर पवन की गति अधिक होने पर हवा का दबाव पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। देखिए एनीमोमीटर क्या है, इसका उत्तर है पवन की शक्ति को मापने वाला यंत्र को एनीमोमीटर कहते हैं। ओके, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए सेकेंड, चक्रवात के केंद्र को क्या कहते हैं, तो देखिए आंसर है यहाँ पर चक्रवात के केंद्र को तूफान की आंख कहते हैं। फिर देखिए तीसरा, किसी स्थान पर पवन की गति अधिक होने पर हवा का दबाव क्या हो जाता है, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा हवा का दबाव घट जाता है। ओके, हवा का दबाव घट जाता है, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए next five number, five number का क्वेश्चन है पवन धाराओं का निर्माण कैसे होता है। ओके, पवन धाराओं का निर्माण कैसे होता है, तो इसका आंसर है पृथ्वी के असमान रूप से गर्म होने के कारण पवन धाराएं धाराओं का निर्माण होता है। इनमें दो स्थितियां बनती है। ए नंबर यानी कि पहला स्थिति देखिए, भूमध्य रेखीय क्षेत्रों और ध्रुवीय क्षेत्रों का असमान रूप से गर्म होना, और दूसरा है धरती और समुद्र का असमान रूप से गर्म होना। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट सिक्स नंबर का क्वेश्चन। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है चक्रवात के आने की संभावना किन क्षेत्रों में ज़्यादा होती है। तो देखिए चक्रवात के आने की संभावना किस क्षेत्रों पे ज़्यादा होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा चक्रवात के आने की संभावना समुद्र के तटीय क्षेत्रों में ज़्यादा होता है। ओके, समुद्र में चक्रवात यानी कि समुद्र के जो साइड साइड होता है, समुद्र का जो बैंक होता है, किनारा होता है, उधर चक्रवात आने का संभावना अधिक होता है। अब देखिए सेवन नंबर, सेवन नंबर का क्वेश्चन है गर्मी के दिनों में पवन समुद्र से पृथ्वी की ओर क्यों बहता है। तो इसका आंसर देखिए, गर्मी के दिनों में स्थलीय क्षेत्र अधिक तेजी से गर्म होता है और अधिकांश समय थल का ताप समुद्री जल की अपेक्षा अधिक रहता है। स्थल की वायु गर्म होकर ऊपर उठ जाती है, इससे स्थल की वायु का वायुदाब कम हो जाता है। इस कम दाब को भरने के लिए पवन समुद्र से थल की ओर बहता है। ओके, तो इतना है, इसे याद कर लीजिए। एक्चुअल में देखिए जो पानी है वो लेट से गर्म होता है और लेट से ठंडा भी होता है, और जमीन यानी कि मिट्टी जल्दी गर्म होता है और जल्दी ठंडा होता है। ओके, तो देखिए गर्मी का दिन में जो पानी है लेट से गर्म होता है, लेट से गर्म होता है, जिसके कारण समुद्र के आसपास का हवा ठंडा रहता है, जबकि मिट्टी वाला क्षेत्र यानी कि भूमि में जल्दी गर्म आ जाता, गर्मी आ जाता है, जिसके कारण समुद्र से हवाएं बहकर मिट्टी की ओर आने लगती है, ओके, ज़मीन की ओर आने लगती है, क्योंकि ज़मीन का जो हवा होता है गर्म हो जाता है और ऊपर चला जाता है, ऊपर चला जाता है आसमान में, और यहाँ पर खाली जगह हो जाता है जहाँ का हवा ऊपर जाता है, तो उस हवा को भरने के लिए समुद्र से हवाएं आती है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। फिर हम देखते हैं एट नंबर। एट नंबर का क्वेश्चन है, समझाएं कि कपड़े के बैनरों और धातु की चादरों से बने विज्ञापन पट्टों में छिद्र क्यों किए जाते हैं। तो देखिए, जो विज्ञापन होता है इस तरीके का बीच बीच में रोड के किनारे लगा हुआ रहता है, तो उसमें देखिएगा बीच बीच में होल रहता है, छेद रहता है छोटा छोटा, तो ये होल क्यों किया जाता है? तो इसका आंसर देखिए, बैनर तथा विज्ञापन पट्टों को खुली हवा में लगाया जाता है, उन्हें हवा के दबाव को सहना पड़ता है। बैनर तथा विज्ञापन पट अधिक देर तक हवा के दबाव को सहन नहीं कर सकते तथा वे मुड़ जाते हैं, परंतु अगर इनमें छिद्र किए जाते हैं तो वह उन छिद्रों से आर पार जाती रहेगी। इस प्रकार उन पर पड़ने वाला हवा का दबाव कम हो जाएगा। यह उन्हें हवा के विपरीत दिशा के बावजूद भी स्थिर रखता है। मतलब देखिए, बैनर इस तरीके से रहता है, पोस्टर, और बीच में छेद रहता है, तो इधर से जो हवा आता है तो छेद से पार हो जाता है। अगर छेद नहीं रहेगा तो बैनर को ही इधर झुका देगा, यानी कि टेढ़ा कर देगा, टूटा भी देगा या फिर गिरा देगा। तो हवा का दबाव को कम करने के लिए उसमें छेद किया जाता है। इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट नाइन नंबर की ओर। नाइन नंबर का क्वेश्चन है, आप एक भवन खरीदना चाहते हैं, क्या आप ऐसा भवन खरीदना चाहेंगे जिनमें खिड़कियां हो लेकिन रोशनदान ना हो? अपने उत्तर का कारण बताइए। तो देखिए, एक ऐसा घर है जिसमें खिड़की तो है, ओके, खिड़की है लेकिन रोशनदान नहीं है, यानी कि वेंटिलेटर। दीवार के ऊपर छत के बगल में एक छोटा सा खिड़की जैसा रहता है, लेकिन एक्चुअल में खिड़की नहीं रहता है, जिसको हम लोग वेंटिलेटर बोलते हैं। तो ये नहीं रहेगा तो आप क्या उस भवन को खरीदना चाहेंगे या नहीं? तो चलिए इसका हम लोग आंसर देखते हैं। हम एक ऐसा भवन लेना पसंद करेंगे जिनमें खिड़कियां तथा रोशनदान सब कुछ हो। श्वसन, भोजन, पकवान आदि क्रियाओं से भवन में मौजूद पवन गर्म हो जाता है, वह कमरे में ऊपर की ओर उठती है। खिड़कियां एक निचले स्तर पर निर्मित होती है।
जो गर्म पवन को बाहर निकालने में सहायक नहीं होती। अतः भवन की छतों के पास निर्मित रोशनदान गर्म हवा को बाहर निकालने में सहायक होते हैं। इससे कमरों में हवा का आवागमन सुचारू रूप से चलती है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए, बहुत ही आसान है। देखिए गर्म हवा तो हम लोग यूज करते हैं घर में, कुछ भी हीटर हो गया या फिर हम लोग खुद ऑक्सीजन सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड जो छोड़ते हैं वो तो गर्म ही निकलता है मुंह से, नाक से, तो ये चला जाता है ऊपर छत में, तो वहाँ पर वेंटिलेटर रहता है तो वहाँ से निकल जाता है। खिड़की रहता है नीचे तो खिड़की में नहीं निकल पाता है क्योंकि गर्म हवा ऊपर रहता है, तो इसीलिए वेंटिलेटर होना ज़रूरी है, जिसको हम लोग हिंदी में रोशनदान कहते हैं। अब देखिए नेक्स्ट टेन नंबर, टेन नंबर का क्वेश्चन है, ऐसे कोई दो अनुभव बताएं जिनसे आपको ऐसा अनुभव हुआ हो कि वायु दबाव डालती है, यानी कि दाब डालती है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा पहला, देखिए दो अनुभव बताना है, तो पहला अनुभव है जब किसी गुब्बारे को आवश्यकता से अधिक या आवश्यकता से ज़्यादा हवा भर दिया जाता है तो वह फट जाता है। ओके, देखिए जब किसी गुब्बारे को आवश्यकता से ज़्यादा हवा भर दिया जाता है तो वह फट जाता है, तो यह इसका मतलब ये निकला कि वायु दबाव डालती है, इसलिए बैलून फूट जाता है। फिर देखिए नेक्स्ट सेकेंड बी नंबर, हवा की विपरीत दिशा में पैदल चलने पर कठिनाई होती है। समझ में आ रहा है ना, मानकर चलिए आप यहाँ हैं और आप इधर जा रहे हैं इस साइड में, और इधर से हवा आ रहा है, तो आपको लगेगा कि कोई चीज़ हमको धक्का दे रहा है, मतलब आपको चलने में कठिनाई होगा। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। इस तरीके से हम लोग jcert class7 का चैप्टर 18 कंप्लीट किया। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अभी तक आप मेरे चैनल को HDS tutorial को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन चला जाए। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो का फ़ायदा हो सके। Thank you for watching my video, have a good day.